दोस्तों फाइनली आप लोग के सामने है Redmi Note 14, Redmi Note 14 Pro। बता दूं, देख रहे हैं जैसे कि डिजाइन देखने को मिलता है कि इस मॉडल से पहले से अलग ब्लैक पैनल है। डिवाइस के रियर पैनल पर square shape module cover design में दिखाई दे रहा है। कैमरा मॉड्यूल के आसपास सिल्वर रिंग लगी हुई है, जबकि इसके अंदर 3 कैमरा और LED flash मौजूद है। कैमरे के जो सेंसर है ये तो बताना थोड़ा सा मुश्किल है। उम्मीद है कि ये फाइनल रेंडर नहीं, उसके बाद ही बहुत सारे कुछ अपडेट इसके आ सकते हैं। अगर बात करें बैक पैनल के नीचे के हिस्से की तरफ, यहाँ Redmi की ब्रांडिंग देखी जा सकती है, जबकि मोबाइल के राइट साइड पर पावर वॉल्यूम बटन देखने को मिल रहा है। जहां तक इसकी फीचर्स जैसे कि स्पेसिफिकेशंस देखने को मिल रही है, Redmi Note 14 Pro Plus में OLED display और स्क्रीन में फिंगरप्रिंट सेंसर मिलने की बात सामने है। 1.5 के AMOLED display के साथ और हाई रिफ्रेश रेट के साथ आ सकता है। इसकी जो प्रो मॉडल में Qualcomm Snapdragon 8 7s Generation 3 processor के साथ होगा। प्रो प्लस वेरिएंट में MediaTek Dimensity 7350 पर प्रो चिपसेट मिल सकता है। Redmi Note 14 Pro और 14 Pro Plus में दोनों में ही 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा मौजूद है और 5000 mAh की बैटरी मिल सकती है। Redmi Note 14 5G में आपको 45 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट होंगे। लेकिन बता दूं आखिर में कि ब्रांड ने पिछले साल सितंबर में चीन में Note 13 series को लॉन्च किया था और इसे लगता है कि Redmi Note 14 series को भी अगले महीने सितंबर में ही लॉन्च कर देगा। Let's see, देखते हैं क्या कुछ कैसे होता है, लेकिन फिलहाल जो चीज़ बताया गया है इमेजेस के रेंडर के हिसाब से आपके सामने है। तो फिलहाल दोस्तों वीडियो तक, वीडियो पसंद आए तो आप लाइक करना, शेयर करना। मिलता हूं मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।